Hello friends, welcome to my channel writingeducationjaymatadi. आज का हमारा टॉपिक है संधि। sandhi kise khte Hain? संधि दो वर्णों के परस्पर मेल से उत्पन्न होने वाला परिवर्तन संधि कहलाता है। दो वर्णों के परस्पर मेल से उत्पन्न होने वाला परिवर्तन संधि कहलाता है। संधि का अर्थ है मेल या जोड़। जैसे विद्या प्लस आलय विद्यालय, देव प्लस इंद्र देवेंद्र, सदा प्लस एव सदैव, नि प्लस आशा निराशा। संधि विच्छेद। संधि से बने हुए शब्दों को पुनः अलग करने की प्रक्रिया संधि विच्छेद कहलाती है। संधि से बने हुए शब्दों को पुनः अलग करने की प्रक्रिया संधि विच्छेद कहलाती है। जैसे विद्यालय विद्या प्लस आलय, सदैव सदा प्लस एव। sandhikebhed. संधि के मुख्यतः तीन भेद होते हैं, swar sandhi, vyanjan sandhi और विसर्ग संधि। swar sandhi kise khte Hain? दो स्वरों के आपस में मिलने से उनमें जो विकार या परिवर्तन होता है, दो स्वरों के आपस में मिलने से जो विकार या परिवर्तन होता है उसे swar sandhi कहते हैं। जैसे देव प्लस इंद्र देवेंद्र, इसमें यहाँ ए प्लस ई हो गया ए। vyanjan sandhi. जिस संधि में पहला वर्ण व्यंजन हो, दूसरा वर्ण स्वर या व्यंजन हो, उसे vyanjan sandhi कहते हैं। जैसे जगत प्लस इस जगत हैं। जिस संधि में पहला वर्ण व्यंजन हो, दूसरा वर्ण स्वर या व्यंजन हो, उसे vyanjan sandhi कहते हैं। जैसे जगत प्लस इस जगदीश, राम प्लस अयन रामायण। नंबर तीन पर है विसर्ग संधि। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के आने पर विसर्ग में जो विकार उत्पन्न होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आने पर विसर्ग में जो विकार उत्पन्न होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे न प्लस चल निश्चल, पुर प्लस कार पुरस्कार। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक था संधि। आप सबको कैसा लगा कमेंट करके बताना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.